देश हमारा, हम देश के, जय हो विजय हो। इसी के नारे के साथ में E P S ninety five pension धारकों की एक समस्या से संबंधित बात के ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। जो राष्ट्रीय अध्यक्ष कमांडर श्री अशोक रावत जी हैं, उनके द्वारा E P S ninety five pension धारकों की pension वृद्धि को लेकर क्या-क्या बातें करी जा रही हैं, उसी के ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे, जरूरी जो तो महत्वपूर्ण अपडेट के साथ में। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं omy tech यूट्यूब चैनल और आज का वीडियो बहुत ही खास है समस्त E P S ninety five pension धारकों के लिए। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है, निवेदन है, प्रार्थना है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक साझा करें और वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें, क्योंकि इस वीडियो से E P S ninety five pension धारकों को बहुत बड़ी उपलब्धि भी मिलने वाली है और बहुत बड़ी जानकारी भी मिलेगी। सन 2017 में E P S ninety five संगठन संघर्ष समिति मध्य प्रदेश के भिंड इकाई द्वारा राष्ट्रीय अध्यक्ष कमांडर श्री अशोक राउत जी सर, राष्ट्रीय महामंत्री इंजीनियर श्री वीरेंद्र सिंह राजावत सर, राष्ट्रीय सलाहकार doctor Shri P N Patil sir, Madhya Pradesh के प्रदेश अध्यक्ष श्री शशिभान सिंह भदौरिया सर, प्रदेश सलाहकार श्री रमेश बाबू चौधरी सर जी, प्रदेश संगठन मंत्री श्री राजेश सिंह तोमर, जिला अध्यक्ष श्री बी के बहरे सर जी, जिला महामंत्री श्री राम ऋषि दंडोतियो सर जी, जिला सचिव स्वर्गीय श्री सुरेंद्र सेंगर जी के मार्गदर्शन अच्छा छाछ में जब मैं मिनिमम pension का आंदोलन भिंड से शुरू किया, तब देश में कोई भी सेवानिवृत्त वरिष्ठ नागरिक मिनिमम पेंशनधारी नहीं जानता था कि हमें pension ई पी एफ ओ से मिलता है, कितना मिलना चाहिए। भिंड का यह आंदोलन जो पैंसठ दिन तक चला, इसकी आग इतनी तीव्र थी कि आंदोलन दिल्ली से लेकर पूरे देश में मीडिया से लेकर टीवी एंकर सरकार तक मुख्य आंदोलनों के रूप में उभरा, देश के सामने आया पूरी तरह से तरीके से उभर कर। हमारी जो मुख्य मांगे थी, प्रमुख चार मुख्य मांगे थी। कोश्यारी कमेटी की रिपोर्ट लागू की जाए, यानी कि उस समय जब कोश्यारी समिति की बात आई थी सामने, उनके द्वारा जो रिपोर्ट सामने आए थे, तो कोश्यारी समिति की रिपोर्ट को लागू किया जाए। मिनिमम pension धारकों को सात हज़ार पाँच सौ रुपये डी ए के रूप में दिया जाए, पाँच हज़ार रुपये मासिक pension दी जाए। जिन्होंने अंशदान देने के बाद ही पैसे pension से वंचित हो गए हैं, जिन्हें pension नहीं मिल रही है, उन्हें pension में सम्मिलित कर उन्हें भी pension दी जाए।
और चौथा था, सभी pension धारकों को फ्री मेडिकल स्वास्थ्य आयुष्मान सेवा मिलनी चाहिए। सर, ये 2017 की बात मैं बता रहा हूँ, बड़े गौर से सुनिएगा जितने भी हमारे EPS 95 pension धारक हैं। इसी बीच असमय कोरोना महामारी देश में फैल गई, जिस पर सरकार द्वारा नोमानी श्रीमान जिला मजिस्ट्रेट जी एवं शहर के प्रबुद्ध नागरिकों के अनु, अनुरोध पर पैंसठ दिन चले आंदोलन को स्थगित करना पड़ा। उसके बाद से हमारा आंदोलन सुचारू रूप से चलता रहा, जिसमें सांसद, विधायक, मंत्री, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, जननायकों को कई कई बार ज्ञापन दिया गया। इसके साथ दो दो बार सांसद श्रीमती हेमा मालिनी जी के सान्निध्य में आदरणीय देश के प्रधानमंत्री जी से मिलने का आश्वासन के अलावा जो हमें हक मिलना चाहिए वह अभी तक नहीं मिला, जो देश की सरकार की अन्याय की पराकाष्ठा दर्शाता है। हमारे इस आंदोलन पहले देश का जनमानस सरकार की काली करतूत वाले देश के इस श्रम विभाग ईपीएफओ को कोई जानता भी नहीं था। आज ईपीएफओ देश के प्रथम भ्रष्टाचार का गढ़ देश के सामने। इसी तरह तारतम्य हक की लड़ाई में चारों मार्गों के समर्थन में राष्ट्रीय समिति द्वारा महाराष्ट्र के अनशन आंदोलन चल रहा है, जो आज अपने पाँच साल में प्रवेश की ओर अग्रसर है। रोज हमारी साथी जलाजल की ज़िंदगी जीकर मर रहे हैं। देश की सरकार ठीक बनकर कान बंद कर बैठी यह सब देख रही है। हमारा नारा है कि देश की सरकार EPS 95 संगठन की हक की मिनिमम pension की मांग मांगा वही देश पर राज करेगा। EPS 95 pension धारकों की जो मांगे हैं, उनका जो कहना है, जो पेंशनर्स के काम करेगा वही देश पर राज करेगा। वर्तमान में आज जितने भी पेंशनर्स हित ट्रेड यूनियन दिल्ली से लेकर देश के पेंशनर्स पर आंदोलनरत हैं, सब EPS 95 संगठन के देश के सभी राज्यों में कोने कोने से उठ रही सफलतम आवाज़ से घबराकर अपना वजूद बचा रही हैं और समय के मेढक की तरह टर टर कर रही हैं। यह सभी EPS 95 संगठन की ही then है। EPS 95 संगठन भिंड गांधी मार्केट मध्य प्रदेश पर पैंसठ दिन तक चले अनशन आंदोलन एवं जिला कार्यालय महाराष्ट्र बुल्ढाना अनशन वर्तमान में चल रहा है कि पाँच साल प्रवेश होने वाले आंदोलन का परिणाम है। आज देश के हर कोने से पेंशनर्स की आवाज़ पूरे भारत देश में एक आवाज़ बन चुकी है, जो सरकार के कानून तक पहुँच भी रही है, गूंज रही है।
सेवा काल के वेतन में आठ दशमलव तीन तीन अंश दान सरकारी संस्था ईपीएफओ द्वारा इस शर्त पर काटा गया कि सेवानिवृत्ति पर आपकी खुशहाल जिंदगी के लिए pension दी जाएगी, मगर हमें ठगा गया। हम pension मात्र दो सौ पैंतालीस रुपये से आठ सौ बहत्तर रुपये दी जाएगी, जो कि धोखा साबित हुआ। इस राशि से जीवन यापन नामुमकिन है। यह राशि आज 2023 में भी दी जा रही है बहुत से पेंशनर्स को। भिंड के प्रथम पैंसठ दिन आंदोलन के मुख्य श्री राधेश्याम वर्मा जी थे और भी बहुत सारे लोगों ने अपना महत्वपूर्ण भूमिका निभाया है। ये जो पत्र आप लोग देख रहे हैं, जो पोस्ट आप लोग पढ़ रहे हैं, ये राजेश सिंह तोमर जी ने लिखा है, जो प्रदेश संगठन मंत्री हैं EPS 95 संघर्ष समिति मध्य प्रदेश के। दोस्तों आइए कुछ तस्वीरें भी आपको दिखाते हैं जो कि EPS 95 pension धारकों ने कितना बड़ा संघर्ष किया है। इन संघर्ष को आप देख सकते हैं, इन तस्वीरों को। ये आज की तस्वीरें नहीं है, ये 2017 से लेके आज तक की तस्वीरें हैं। इन सभी तस्वीरों को आप लोग देख सकते हैं। कितना ज़्यादा संघर्ष किया गया EPS 95 pension धारकों के pension वृद्धि को लेके। कई सारे पत्रों को डाक के द्वारा माननीय प्रधानमंत्री जी तक भेजा गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं कई सारे जो तो मध्य प्रदेश के भिंड ज़िले में रैलियाँ की गई, कई सारे बैठकें हुई हैं भिंड में, क्रमिक अनशन वहाँ पे हुआ। दिल्ली पे ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, दिल्ली पे सड़क पे, ये दिल्ली के सड़कों पे इस प्रकार के लेटकर आंदोलन करते दिखाई दे रहे हैं EPS 95 pension धारक ही हैं। यह महिलाओं का नारी सशक्तिकरण को भी आप यहाँ पे देख सकते हैं भली भांति। यहाँ पे ज्ञापन सौंपते हुए भी पेंशनर्स को आप देख सकते हैं। तो ये कोई नई बात नहीं है, इस प्रकार की बहुत सारी घटनाएं हो चुकी हैं और बहुत बार देखा गया है, आपको हमारे ही यूट्यूब चैनल पे बहुत बार देखने को मिल जाएगा। देखिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद ज़रूर आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को पहुँचाने की कृपा करें और अपना प्यार आशीर्वाद ज़रूर दें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। ये मेरा रिक्वेस्ट है आपसे, अपना प्यार आशीर्वाद ज़रूर दें। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।